हेलो दोस्तों, मैं और एक वीडियो लेके आ चुकी हूँ। ये वीडियो का टॉपिक हो जाएगा टैक्सोनॉमी। तो हम लोग जब भी टैक्सोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे उससे पहले तो कुछ बातें आप लोगों से करनी होगी, जैसे कि ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो ऑब्वियसली लाइक, शेयर, कमेंट्स और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी रिक्वायर्ड टॉपिक हो जो जिसके ऊपर आप लोगों को वीडियो चाहिए प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बोलिए, या तो फिर मेरा टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का भी लिंक दिया है, आप लोग काइंडली उसमें जाइए, मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये वीडियो मैं जो अपलोड कर रही हूँ मेरे चैनल पे वो भी आप लोगों को कैसा लग रहा है तो वो भी मुझे बताइए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम लोग देख लेंगे टैक्सोनॉमी क्या है और टैक्सोनॉमी में क्या क्या आ रहा है। तो पहले हम लोग डेफिनेशन में जा रहे हैं। So it is the science dealing with the description, identification, naming and classification of the organism. तो टैक्सोनॉमी क्या हो रहा है? टैक्सोनॉमी एक ब्रांच है साइंस का जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का description, identification, naming and classification के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इतना सारा लिविंग ऑर्गेनिज्म है, मतलब बहुत सारे टाइप्स के लिविंग ऑर्गेनिज्म लोग ये अर्थ में है। तो टैक्सोनॉमी जो ये ब्रांच है, ये साइंस ये डील कर रहा है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस किस ग्रुप से रिलेटेड है, किस ग्रुप में इसको डालना है, क्या नाम इसको देना है, इसका डिस्क्रिप्शन, इसका फीचर्स, इसका करेक्टरिस्टिक क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या है, ये सारा जो डेटाज है, इंफॉर्मेशन है, ये सारा इसको मतलब एकदम से ठीक से रखना, इसको मतलब फर्दर जो रिसर्च कर रहे हैं इसमें भी बहुत सारा इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग देख लेंगे टैक्सोनॉमी का जो पार्ट है क्या इंपॉर्टेंट है, क्या क्या प्रोसेस इसमें आता है। तो टैक्सोनॉमी में तीन प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट है identification, second is nomenclature and third one is classification. तो इसका भी डिस्क्रिप्शन, इसका भी डेफिनेशन हम लोग देख लेंगे। So identification is the process of determining that a particular isolate belongs to a recognized taxon. That means कोई ऑर्गेनिज्म है उसको पहले पहचान कर लेते हैं उसको कि हाँ ये जो ऑर्गेनिज्म है ये कौन से ग्रुप में जाने वाला है, लेकिन कैसे जाने वाला है ये हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन कौन से ग्रुप में जाएगा, अपरेंट आइडिया, एक प्रिलिमिनरी आइडिया, ये आइडेंटिफिकेशन के बाद में होता है, ठीक है। तो आइडेंटिफिकेशन जब भी हो रहा है उसके बाद नेक्स्ट क्या प्रोसेस आ रहा है, नॉमेनक्लेचर। नॉमेनक्लेचर मतलब उसको नाम देना। जैसे कि कोई एक प्लेस हो, ए सोच लेते हैं हम लोग, एक प्लेस ए है, दूसरा प्लेस बी है, तो लोकल नेम जो हो जाएगा कोई एक ऑर्गेनिज्म का वो अलग अलग हो रहा है, तो इसलिए कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। तो इसलिए क्या करते हैं, एक साइंटिफिक नेम जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं। कोई एक ऑर्गेनिज्म हो, कोई अननोन सैंपल हो, तो उसको उसको देख लेते हैं, उसका जो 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 प्रोसीजर है उसको एक ग्रुपिज्म कर लेते हैं, उसका आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उसके बाद इसको एक साइंटिफिक नाम दिया जाता है जो हर एक जगह पे कॉमन होता है। तो इसलिए क्या होता है, कोई कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होगा। तो मतलब कोई भी, चलो कोई भी एक देश में ले जाते हैं, उसमें भी साइंटिफिक नेम एक सैंपल का यही होने वाला है, मतलब ऑब्वियसली सैंपल लिविंग ऑर्गेनिज्म का है। हुँ?
तो living organism का जो सैंपल है वो एक देश में एक नाम नहीं होगा, दूसरे देश में अलग सा कोई दूसरा नाम नहीं होगा। तो साइंटिफिक नेम जो है वो कॉमन हो जाएगा, लोकल नेम ऑब्वियसली डिफरेंस हो जाएगा, लेकिन जो नॉमेनक्लेचर में जो है वो इसमें साइंटिफिक नेम को ही हम लोग इसमें इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। तो थर्ड स्टेप क्या हो जाएगा, क्लासिफिकेशन। तो classification is the arrangement of organism into groups based on mutual similarity और इवोल्यूशनरी रिलेटेडनेस। तो इसको भी थोड़ा सा जान लेते हैं क्लासिफिकेशन क्या है। जब भी कोई ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई कर लिया, उसको नोमेनक्लेचर मतलब नाम भी दे दिया, उसके बाद इसको डालेंगे, हाँ कौन सा ग्रुप में इसको डालना है। अगर अ, कोई एक सैंपल है, सोच लेता है इसको हम लोग पता नहीं है क्या है, अननोन सैंपल है, ये पता नहीं है क्या है, लेकिन इसको आइडेंटिफाई कर लिया, एक, एक हम लोग अपरेंट आइडिया आ चुका है, तो हाँ ये सोच लेते हैं हाँ ये एनिमल में आ रहा है, या तो फिर सोचिए कि इसको प्लांट में आ रहा है। तो प्लांट में आ रहा है, प्लांट में भी बहुत सारा वेरिएशन है। अभी प्लांट में कौन सा ग्रुप के साथ मैच कर रहा है, करेगा, ये भी देखना है। और या तो फिर मतलब इसका एंसेस्टर क्या है, मतलब प्लांट में कौन सा एंसेस्टर इसके साथ क्लोजली रिलेटेड है, ये सारा जो मतलब फैक्टर्स जो है ये जज करने का प्रोसेस हो जाएगा क्लासिफिकेशन में। तो जिसके साथ इसका सिमिलरिटी हो जाएगा इसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन करेंगे, या तो फिर कोई इवोल्यूशनरी कनेक्शन हो उसको भी देखेंगे। ये सारा मैटर जो है क्लासिफिकेशन प्रोसेस में आता है। तो नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं, देखते हैं और क्या क्या है। तो हम लोग थोड़ा सा ये टैक्सोनॉमी की हिस्ट्री के बारे में जान लेंगे। हाँ, कहाँ से हिस्ट्री हिस्ट्री स्टार्ट हुआ, ये टैक्सोनॉमी का आइडिया जो है, तो पहले एकदम बहुत साल पहले क्या हुआ, मतलब बहुत मतलब बहुत ही साल पहले एरिस्टोटल में एक, एक, एक मतलब सिंपल सा आइडिया दिया था उन्होंने। एक क्लासिफिकेशन का जो आइडिया था, था उन, उन्होंने कहा कि living organism जो है, लिविंग थिंग्स जो है ना, ये सिंपल दोनों ग्रुप में आता है, एक है प्लांट का, एक है एनिमल का। इतना उन्होंने आइडिया दे दिया, मतलब एरिस्टोटल ने ये आइडिया दिया कि living organism या तो फिर वो प्लांट में आ जाएगा या तो फिर वो एक एनिमल में आ जाएगा। इतना आइडिया होने के बाद धीरे धीरे क्या हुआ, ये जो टैक्सोनॉमी का आइडियाज जो है इसके ऊपर बहुत सारा काम हुआ। तो हम लोग और भी देख लेते हैं ये एरिस्टोटल के बाद क्या हुआ। उसके बाद आए जो एक मतलब बहुत अच्छा सा एक कॉन्फ़िगरेशन में ये टैक्सोनॉमी का आइडिया दिया, जिनको हम फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोलते हैं, उनका नाम है कैरोलस लीनियस। तो कैरोलस लीनियस ने उन्होंने एक जो टैक्सोनॉमी का बहुत अच्छे से कंस्ट्रक्टिव एक आइडिया दिया। उन्होंने कहा कि ये सिस्टम जो है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर इनका बोलते हैं, ये जो सिस्टम उन्होंने दिया। तो इनको क्यों बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर करते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसका साइंटिफिक नाम देखेंगे ना, उसमें क्या होता है, एक पार्ट होता है जीनस और एक पार्ट होता है स्पीशीज। तो ये दोनों पोर्शन में, दोनों वर्ड में वो डिवाइडेड होता है, इसलिए इसको बोलते हैं बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। तो इसके बाद भी और सारा धीरे धीरे भी डेवलपमेंट हो रहा है, जैसे कि हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो ये हम लोग का आगे नेक्स्ट जो आइडिया जो जिन्होंने दिया वो है विटेकर। ये विटेकर जो है वो living organism का जो मतलब एक अच्छे से टैक्सोनॉमी का आइडिया दिया। इन्होंने इन्होंने बोला कि living organism जो है ना, इसमें पाँच किंगडम होते हैं। क्या होता है? इसमें पाँच किंगडम होते हैं। और ये पाँच किंगडम आप लोग येलो कलर के ये इसमें हाईलाइट किया हुआ है, देख सकते हैं। First is Monera, second Protista, fungi है, प्लांटी है, एनिमलिया है। ये पाँचों जो है ये किंगडम है, एकदम मतलब हम लोग बोल सकते हैं टैक्सोनॉमी का हायर हायर यूनिट्स है, ठीक है। और इसमें भी बहुत सारे ग्रुप्स आते हैं, ये तो ऑब्वियसली हम लोग देख, देखेंगे क्या क्या है। तो हम लोग थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में भी जान लिया कि ये सारा हो रहा है। पहले एरिस्टोटल में आइडिया दिए, फिर कैरोलस लिनियस ने, फिर विटेकर में, और धीरे धीरे इसका और भी मॉडर्नाइजेशन मतलब हो रहा है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो हम लोग देख लेंगे कि, कि टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी क्या हो रहा है। तो टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी तीन तरह का आ जाएगा टैक्सोनॉमी। तो क्लासिकल टैक्सोनॉमी है, मॉलिक्यूलर टैक्सोनॉमी है और न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी है। तो क्लासिकल टैक्सोनॉमी का और एक नाम है, वो फेनेटिक टैक्सोनॉमी भी बोलते हैं इसको। तो इस ये तीनों टैक्सोनॉमी को हम लोग जान लेंगे कि हाँ ये टैक्सोनॉमी क्या चीज़ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में। सो क्लासिकल टैक्सोनॉमी के बारे में पहले थोड़ा सा मैं आइडिया दे देती हूँ। क्लासिकल टैक्सोनॉमी एक पुराना टैक्सोनॉमी का स्टाइल है जो जिसमें क्या होता था, सिर्फ ऑब्जर्वेबल जो कैरेक्टरिस्टिक होता है, मतलब ऊपर से जो सारा देख सकते हैं इतना सारा को लेके टैक्सोनॉमी कर देते थे। मतलब कोई ऑर्गेनिज्म को किसके साथ ये मैच हो रहा है, किसके साथ इसका मैच नहीं हो रहा है, इतना सारा ये जो मतलब एक डिफरेंस क्रिएट करना कोई लिविंग ऑर्गन, दोनों living organism में ये सारा होता था। सिर्फ सुपरफिशियल कैरेक्टर्स को देखकर ये, ये जो प्रोसेस था इसका नाम होता था क्लासिकल टैक्सोनॉमी। तो इसमें क्या-क्या, अ, फीचर्स आते हैं ये चार्ट में हम लोग देख सकते हैं। सेल शेप आता था, सेल साइज होता था, अम, स्टेनिंग का बिहेवियर, जैसे कि ये टैक्सोनॉमी ये चार्ट जो है ना, देखिए ये सारा होता था, अ, माइक्रोब्स के ऊपर, अ, देख के बनाया रहा है, बनाया गया है कि ये चार्ट क्या-क्या है। स्पोर मॉर्फोलॉजी देखते थे और, म, सेलुलर इंक्लूजन्स को भी देखते थे। सारा मतलब कुछ भी नहीं कि ये बैक्टीरिया, जैसे कि पांच किंगडम हो रहे हैं बैक्टीरिया का, अ, फिर, अ, प्लांट का, फंजाई का, टैक्सोनॉमी का, एल्गी का, अ, ये सारा फीचर्स जो है सुपरफिशियल फीचर्स इसको जज करके हाँ इसका एक, एक रफ एक, अ, मतलब टैक्सोनॉमी इसका ग्रुप ये सारा बनाया जाता था। और कुछ देखते हैं इसमें फीचर्स, देखिए ये भी चार्ट जो है ना ये फिजियोलॉजिकल और मेटाबॉलिक कैरेक्टर्स को भी देखते हैं, ये भी क्लासिकल टैक्सोनॉमी का ही पार्ट है। ये सारा फीचर्स को भी जज करते थे कि हाँ ये ऐसे, अ, मतलब टैक्सोनॉमी बनाते थे, क्लासिफिकेशन करते थे ऑर्गेनिज्म का। तो इकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक, जेनेटिक एनालिसिस, ये सारा भी क्लासिकल टैक्सोनॉमी का पार्ट है कि हाँ ये भी होता था कि हाँ कौन सा हैबिटेट में है ऑर्गेनिज्म, इसका वाटर हैबिटेट है कि इसका टेरेस्ट्रियल है, ह्यूमन बॉडी है, क्या क्या है। जैसे कि इसमें हम लोग देख सकते हैं माइक्रोब्स के बारे में लिखा हुआ है, तो ऑब्वियसली माइक्रोब्स कहाँ पर ये होता थे, वाटर में है, टेरेस्ट्रियल में है, या तो फिर सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में है, क्या है, ये सारा देख रहे हैं। जैसे कि ये माइक्रोबायल टैक्सोनॉमी के बारे में है तो ऑब्वियसली माइक्रोबायोलॉजी से रिलेटेड, तो इसमें माइक्रोब्स के बारे में भी हो जाएगा।
तो नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं, क्या होता है दूसरे टैक्सोनॉमीज में। तो हम लोग देख लेंगे कि मॉलिक्यूलर टैक्सोनॉमीज जो है इसमें क्या होता है। जैसे कि हम लोग क्लासिफिकेशन सॉरी क्लासिकल टैक्सोनॉमी जो है ये देख लिया। तो क्लासिकल टैक्सोनॉमी मैंने बताया कि वो सुपरफिशियल कैरेक्टर्स को देखते थे, लेकिन जब भी हम लोग मॉलिक्यूलर टैक्सोनॉमी में आएंगे तो मॉलिक्यूलर मतलब मॉलिक्यूलर लेवल में चले जाते थे। दैट, दैट मीन्स वो डीएनए, आरएनए, प्रोटीन ये सारा को देखते हैं। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें देखते हैं जी प्लस सी कंटेंट को देखते हैं। जैसे कि कोई एक अननोन सैंपल है तो अननोन सैंपल का जी प्लस सी कंटेंट निकालते हैं। जैसे कि जी और सी जो न्यूक्लियोटाइड बेस है न्यू डीएनए में, वो ये फॉर्मूला के हेल्प से निकालते थे और देखते थे कि हाँ इसमें क्या है, परसेंटेज एक निकल आता था जी प्लस सी का, उससे मैच करते थे कि हाँ कौन सा ऑर्गेनिज्म के साथ ये नियर बाई मैच कर रहा है, तो हाँ इसके साथ हो सकता है ये, ये ग्रुप में जाएगा, ऐसा एक आ, मतलब आइडियाज आता था। तो नेक्स्ट एक प्रोसेस में जाएंगे, तो ये आ जाएगा हम लोगों को नेक्स्ट प्रोसेस हो जाएगा न्यूक्लिक एसिड हाइब्रिडाइजेशन। और ये प्रोसेस कैसे करते थे, न्यूक्लिक एसिड हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता था कि जो अननोन सैंपल है उसका सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए ले लेते थे। अगर वो डीएस सॉरी डबल स्टैंडर्ड होता है तो उसको ब्रेक डाउन करके डीनेचर करके उसका सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए लेते थे, और बहुत सारा और भी दूसरे तरीके का जो स्पीशीज़ का डीएनए है उसके साथ भी लेते थे, और ये हाइब्रिडाइजेशन एक प्रोसेस उसमें करते थे, ठीक है, एक्सपेरिमेंट करते थे। जब भी ये एक्सपेरिमेंट किया जाता था तो जब भी सिंगल स्टैंडर्ड जो डीएनए है अननोन सैंपल का, वो जाके क्या करता था, दूसरा जो सैंपल है जो हम लोग के लिए नोन सैंपल है उसके साथ अगर बॉन्ड फॉर्म करता था, मैं सॉरी मतलब हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करता था, हाइब्रिडाइज कर जाता था वो दूसरे सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए के साथ। अब ये इसमें देखते थे कि हाइब्रिडाइजेशन का परसेंटेज कितना है, जिसके साथ उसका मैच ज़्यादा होगा ऑब्वियसली उसके साथ वो सैंपल अननोन सैंपल का डीएनए उसके साथ और भी हाइब्रिडाइज करता था। तो इसके साथ एक एक मतलब आइडिया ड्रॉ करते हैं, हाँ इसके साथ इसका मैच ज़्यादा और इसका हाइब्रिडाइज परसेंटेज ज़्यादा है तो ऑब्वियसली इसका क्लोज रिलेटेड हो सकता है, ठीक है। ऐसे ये प्रोसेस के साथ डिटरमाइन करते थे कि हाँ ये अननोन सैंपल जो है तो हम लोगों का नोन सैंपल कौन सा नोन सैंपल के साथ ये क्लोज रिलेटेड थे, ये ऐसे हाइब्रिडाइजेशन प्रोसेस के साथ देख लेते थे। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं मॉलिक्यूलर टैक्सोनॉमी का। तो ये प्रोसेस हो जाएगा न्यूक्लिक एसिड सीक्वेंसिंग। चलिए जब भी हाइब्रिडाइजेशन हो गया तब भी नेक्स्ट प्रोसेस में आ जाएगा, वो है सीक्वेंसिंग। That mean तब क्या करते हैं सीक्वेंसिंग में कोई भी एक अननोन सैंपल है उसका न्यूक्लिक एसिड, दैट मीन्स अगर डीएनए है डीएनए, अगर आरएनए है तो आरएनए, तो उसका क्या करते थे उसका सीक्वेंस करते थे। तो डीएनए सीक्वेंस जब कर लेते थे तब क्या क्या करेंगे, इसमें क्या क्या सीक्वेंस कर सकते हैं, इसमें कुछ स्पेसिफिक एंजाइम जो है जो मतलब हर एक living organism में कॉमन है, जैसे कि अगर एरोबिक ऑर्गेनिज्म है तो उसमें ग्लाइकोलाइसिस एक प्रोसेस है, तो ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है कॉमन होता है, तो ग्लाइकोलाइसिस जैसे हम लोग भी करते हैं, दूसरे एरोबिक ऑर्गेनिज्म भी करते हैं, तो इसलिए ग्लाइकोलाइसिस का जो स्पेसिफिक एंजाइम है उसका भी एक जीन होता है, उसको लेते थे, उसको सीक्वेंस करते थे, और अननोन सैंपल का ये जीन जो है ना एंजाइम का, उसके साथ नॉन सैंपल का जीन का भी मैच करते थे। सेम प्रोसीजर सीक्वेंस में भी जितना मैच आता था, परसेंटेज जितने में सिमिलरिटी ज़्यादा होता था, उसके हिसाब से वो मतलब डिसीजन लेते थे कि हाँ ये ऑर्गेनिज्म के साथ ये क्लोज रिलेटेड है, तो ये हो सकता है ये ग्रुप में ये इसका प्लेस हम लोग कर सकते हैं, मतलब अननोन सैंपल को वो ग्रुप में हम लोग प्लेस कर सकते थे। तो ऐसे सिर्फ एंजाइम का जीन भी नहीं लेते थे, इसके साथ five S sixteen S R N A gene भी लेते थे। जैसे कि अगर प्रोकैरियोट हो तो उसमें सिक्सटीन एस जीन लेते थे, और अगर यूकैरियोट है तो उसमें एटीन एस जीन लेते थे। तो एटीन एस और सिक्सटीन एस ये जो जीन सीक्वेंस है ये आर एन ए का ये होता था, इसको बोलते हैं सिग्नेचर सीक्वेंस। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं सिग्नेचर सीक्वेंस। इसका नाम जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इसको सिग्नेचर सीक्वेंस बोलते थे? क्योंकि सिग्नेचर सीक्वेंस जो है ये डिटरमाइन करते हैं कि कोई ऑर्गेनिज्म जो है उसका एंसेस्टर के साथ जो रिलेशन है वो उसके साथ मैच होता था। मतलब कोई ऑर्गेनिज्म है जो हम लोग को कुछ भी पता नहीं है, हाँ ये कौन से ग्रुप में बिलोंग कर रहा है, तो इसका सिग्नेचर सीक्वेंस एक उसका एंसेस्टर के साथ कुछ ना कुछ उसका सिमिलरिटीज होता ही होता है। तो ये सिक्सटीन सीक्वेंस अननोन सैंपल का ले लेते हैं, उसका सीक्वेंस करते हैं, उसको फिर मैच करते हैं बहुत सारे ऑर्गेनिज्म से। अगर किसी के साथ वो सिक्सटी सिक्सटीन एस का जीन जो है वो मैच खा रहा है तो हम लोग इसको एक इन्फर कर सकते हैं, एक हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ ये इसके साथ मैच खा रहा है, ये इसका रिलेटेड है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो ये नेक्स्ट आ गया न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। तो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी का आइडिया दिया था एच एस स्मिथ और रॉबर्ट सोकल ने। इन्होंने कहा था न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो ऑब्वियसली ये मोस्ट एडवांस टैक्सोनॉमी का है पार्ट। तो इसमें क्या होता था, the grouping by numerical methods of taxonomic units into taxa on the basis of their character states. जैसे कि क्लासिकल टैक्सोनॉमी में हम लोगों ने बहुत सारा फीचर देख लिया, मॉलिक्यूलर टैक्सोनॉमी में भी बहुत सारा प्रोसेस दे, ये सारा को इंक्लूड कर देते थे। मतलब सुपरफिशियल कैरेक्टर्स को भी ले रहे हैं और इनर जो कैरेक्टरिस्टिक है डीएनए लेवल में, आरएनए लेवल में, एंजाइम, प्रोटीन, ये सारा लेवल में सारा को एक साथ कर देते। सारा को एक जो है न्यूमेरिकल मतलब मेथड से कंप्यूटर के यूज से क्या होता था, ये सारा इंफॉर्मेशन के एक साथ मतलब जज करते थे। ठीक है, तो ये जज करते कर, करते करते क्या होता था, हम लोग को जिसके साथ मतलब मैथमेटिकली जिसके जिसका ऑर्गेनिज्म के साथ ये ज़्यादा सिमिलरिटी मिलता था तो हम लोग इसको एक लास्ट में कंक्लूड कंक्लूड करते थे कि हाँ ये ऑर्गेनिज्म जो है इसके साथ रिलेटेड है। तो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी ऐसा ही होता है कि information about the properties of organism is converted into Form suitable for numerical analysis and then compared by means of computer. जैसे कि ये मैंने कहा convert into form of numerical analysis, जैसे कि ये सारा इन्फॉर्मेशन है इसको एक न्यूमेरिकल वैल्यू में कन्वर्ट करते थे, उसके बाद इसको कंपेयर करते थे कंप्यूटर के साथ, जिसमें कंप्यूटर में ऑब्वियसली बहुत सारा डाटाबेस पहले से है जो नॉन सैम्पल्स हैं, नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसके बारे में तो इन्फॉर्मेशन पहले से डाटाबेस में मौजूद है। तो ये सारा, अ, इन्फॉर्मेशन के साथ अननोन सैम्पल का करते हैं और इसको क्लासीफाई करते हैं और उसको एक स्पेसिफिक ग्रुप में बिलोंग, मतलब कौन सा ग्रुप में ये बिलोंग करता है वो अल्टीमेट वो जान लेते हैं। हाँ, ये ऐसे टेक्सोनॉमी प्रोसीजर जो है ये करते हैं। तो so, so the resulting classification is based on general similarity as judged by comparison of many characteristic is given equal weight. यही मैंने कहा कि हाँ, किसका सिमिल, किसके साथ इसका सिमिलरिटी हो रहा है, इसके ऊपर फाइनल जो है एक कंक्लूजन ड्रॉ किया जाता है फॉर अननोन सैंपल। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो हम लोग देख लेंगे कि, कि हाँ ये डेफिनेशन ऑफ स्पीशीज ये कहाँ से अल्टीमेटली आ गया ये वीडियो में, है ना। स्पीशीज जैसे कि हम लोग एकदम फर्स्ट में मेरा जो, अ, स्लाइड था नंबर वन स्लाइड, उसमें एक, अ, पिक्चर दिया हुआ है, उसमें हम लोगों ने देखा था किंगडम है, ऑर्डर है, फाइलम है, फिर, अ, जीनस है, स्पीशीज है। तो द एकदम सबसे छोटा जो यूनिट है वो है स्पीशीज। तो क्यों स्पीशीज इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि देखिए बहुत सारा ऑर्गेनिज्म जो है ना वो एक, अ, जीनस में आता है, लेकिन स्पीशीज लेवल में जाके वो अलग हो जाता है। So it is the basic unit of taxonomy representing a specific recognized type of organism. जैसे कि ये सबसे छोटा यूनिट है टैक्सोनॉमी का, हम्म, तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक लास्ट में ये यूनिट जो है रिप्रेजेंट कर रहा है कोई एक रिकॉग्नाइज टाइप को, कोई एक ऑर्गेनिज्म जो अगर कोई उसका पीछे कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म से एकदम हटके है, कुछ डिफरेंट है उसमें, तो ये स्पीशीज लेवल में जाके अलग होता है, ठीक है। For sexually reproduction, reproduct, reproducing organism a fundamental definition of species has been reproductive compatibility. So this definition falls for many microbial species including bacteria because they do not reproduce sexually. अगर ये स्पीशीज का हम लोग डेफिनेशन देखेंगे तो ये, अ, सेक्सुअली रिप्रोडक्शन जो करते हैं ऑर्गेनिज्म, उसमें क्या होता है, जो स्पीशीज होता है वो उसमें क्या होता है, कंपेटेबिलिटी होता है, वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, एक स्पीशीज दूसरे स्पीशीज के साथ वो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन अगर माइक्रोब्स के बारे में ये डेफिनेशन वो नहीं होता है, थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि माइक्रोब्स जो है वो बाइनरी फिशन करते हैं, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करते, इसलिए थोड़ा सा अलग हो रहा है इसमें, मतलब माइक्रोब्स के लिए। लेकिन बाकी सारा ऑर्गेनिज्म जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं उसमें स्पीशीज का डेफिनेशन वही होता है। तो हम लोग देख लेंगे इसके बाद क्या और आ रहा है स्लाइड्स में, ठीक है। सो माइक्रोबियल फाइलोजेनी में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नाम बार्गेस मैनुअल। जैसे हम लोगों ने कहा कि अननोन सैंपल जो डाटाबेस के साथ मैच करते हैं, देखते हैं क्या होता है, क्या कौन सा इसका कैरेक्टरिस्टिक मैच करा है। ये सारा डाटाबेस जो है ये होने से पहले न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो ये सारा होने से पहले 1927 में ये डेविड बर्गे और उनका कॉलीग ने क्या किया, बार्गेस मैनुअल जो है वो उन्होंने एक बुक है, ये क्या है Bergey's manual determinant bacteriology manual, मतलब एक मैनुअल है। ये मैनुअल में क्या होता है, ये उन्होंने बैक्टीरिया को फेनेटिक ग्रुप में डिवाइड कर दिया था। मतलब तब जितना उनको ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक था उन्होंने ये आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, मतलब अननोन का आइडेंटिफिकेशन करने के लिए जितना सारा living organism वो कर पाए उसका इंफॉर्मेशन उन्होंने ये मैनुअल में उन्होंने पब्लिश किया। तो जब भी धीरे धीरे क्या होता है, ये पब्लिश करने के बाद इसका और भी मतलब एडिशन आता रहा। पहले वो बहुत सारा एडिशन इसमें आता गया, जितना इन्फॉर्मेशन ऐड होता जा रहा है टाइम के साथ इसका एडिशन और भी बढ़ता जा रहा है। जैसे कि अभी नाइन्थ एडिशन में भी है, सो 1984 में क्या कर रहा है देखिए आप देख, देख, देख सकते हैं कि 1984 more detail work entitled Bergey's manual systemic bacteriology was published, still primarily phenetic in its classification. मतलब अभी भी देखिए कि 1927 में स्टार्ट किया, फिर 1984 में और इसका मतलब और भी एक अच्छा सा वर्जन आ गया जिसमें बहुत सारा फेनेटिक फेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक दिया हुआ है जो क्लासिफिकेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बार्गेस मैनुअल के बारे में और थोड़ा सा जान लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो बार्गेस मैनुअल में क्या हो रहा है, इसमें बहुत सारे एडिशन है। इसमें पहले क्या था बार्गेस मैनुअल और सिस्टमिक बैक्टीरियोलॉजी में किसका फिफ्थ एडिशन आया, फिफ्थ एडिशन के टाइम मतलब पाँच इनका वॉल्यूम्स है, ये सारा लिखा हुआ है कि मोस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है इसके लिए ये सारा इन्फॉर्मेशन जो है ये सारा वॉल्यूम्स में वो उन्होंने ऐड किया, क्या क्या है, क्या ग्रुपिज्म है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, ये सारा इंफॉर्मेशन डिटेल वर्क इसमें दिया हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो वही मैंने कहा पहले स्लाइड के बारे में कि डोमेन्स है। तो जब भी माइक्रोबियल फाइलोजेनी के बारे में देखते हैं कि माइक्रोबायो माइक्रोब्स का भी तो हो जाएगा कुछ ना कुछ टैक्सोनॉमी, तो जब भी इसको देखते हैं माइक्रोब्स को भी जज किया और बाकी सारा ऑल living organism की भी जज किया, जब ऑल ओवर इसको कल उसने उसको मैंने मैंने कहा था कि ये जो टैक्सोनॉमी है वो धीरे धीरे बहुत मतलब उसका एडवांस आ रहा है। तो लास्ट में क्या हुआ कि कल उसने भी एक 1980 में इसका एक टैक्सोनॉमी का एक आइडिया दिया, मतलब ऑल living organism का आइडिया दिया। उन्होंने क्या किया, ऑल living organism को तीन डोमेन में भाग कर भाग कर दिया, ठीक है। तो ये जो डोमेन्स है, एक डोमेन आ गया, ये आर्किया का एक डोमेन है, बैक्टीरिया का डोमेन है और एक यूकैरिया का डोमेन है। तो आर्किया और बैक्टीरिया ये दोनों प्रोकैरियोट है और यूकैरिया जो है ये हो गया इसका you <clears throat> sorry eukaryotes में आ गया। तो ये सारा डोमेन जो इन्होंने ये जो डिवीजन किया उन्होंने ये किसके ऊपर किया था, ये are R N A sequencing के, जैसे मैंने कहा था R R N A signature sequence है, तो आर आर एन ए को लेके सीक्वेंसिंग करके ये सारा डाटास को लेके इन्होंने ये डोमेन्स तीन इंपॉर्टेंट डोमेन उन्होंने बनाया। किंगडम नहीं डोमेन है, डोमेन के अंदर जो है वो किंगडम आ रहा है। तो ये सारा तीनों डोमेन के अंदर क्या एक उन्होंने एक इन्फर किया, एक कंक्लूजन दिया कि आर्किया और यूकैरिया जो है ना ये थोड़ा सा हम्म, जो सारा है ये आर्किया, यूकैरिया और बैक्टीरिया जो है ना, ये थोड़ा सा नज़दीकी है। मतलब ये आर्किया यूकैरिया जो है ना, ये थोड़ा सा इसके साथ इसका जो एंसेस्टर है, कॉमन एंसेस्टर, ये थोड़ा क्लोज है अदर देन द बैक्टीरिया. मतलब बैक्टीरिया का थोड़ा सा डाइवर्स है, थोड़ा सा दूर है इसके साथ। तो आर्किया और यूकैरिया जो है ये क्लोजली रिलेटेड है। ये information R R N A sequence के हेल्प से ही मिला था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो ये सारा देखिए वही सिक्सटीन एस का एक रफ फिगर दिया है। मैं फिर से इसमें थोड़ा सा डिटेल आप लोगों को बोलूँ, बोलूँगी, जैसे कि आप लोग ऊपर देख सकते हैं। ये अगर कोई एक सैंपल है, जैसे कि इसमें बैक्टीरियल सैंपल लिया है, तो अगर बैक्टीरिया अननोन सैंपल है तो अननोन सैंपल से क्या करते हैं, पहले सिक्सटीन एस जीन को आ, उसको क्या करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं, ठीक है। सिक्सटीन एस जीन को पहले एम्पलीफाई करते हैं पीसीआर के हेल्प से, फिर उसको एम्पलीफाई करने के बाद ये जो सिक्सटीन एस जीन है इसको अगर उस जेल में इसको रन करते हैं। रन करने के बाद इसको सीक्वेंस करते हैं। सीक्वेंस करने के बाद देखते हैं कि हाँ इसका बेस सीक्वेंस क्या है। बेस सीक्वेंस के बेस सीक्वेंस जो मिल रहा है अननोन सैंपल को, उसको डाटाबेस के साथ मैच करते हैं। अल्टीमेट देख सकते हैं ये लास्ट में एक ट्री जनरेट हो रहा है, इसको फाइलोजेनेटिक ट्री बोलते हैं। इसके साथ से एक, एक रफ आइडिया दिया जाता है कि हाँ ये जो अननोन सैंपल है इसके ये किसके साथ ज़्यादा मैच कर रहा है और किसके साथ इसका कोई भी मैच नहीं है, कोई भी डिस्टेंट रिलेटेड है या तो फिर क्लोज रिलेटेड। ये इन्फॉर्मेशन मिल रहा है ये सारा सिक्सटीन जीन का अगर सीक्वेंस करें, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देख सकते हैं वही इन्फॉर्मेशन है जैसे कि हम लोग ने पिछले स्लाइड्स में देखा कि हाँ ये बैक्टीरिया का एक ग्रुप है, आर्किया का ग्रुप है और यूकैरिया का ग्रुप है। तो वही प्रोकैरियोट्स है ये दोनों, बैक्टीरिया और आर्किया, और यूकैरिया जो है वो यूकैरियोट्स में। और ये ल्यूका बोल के जो है ये इसका कॉमन एंसेस्टर है। तो आप लोग देख सकते हैं बैक्टीरिया थोड़ा सा डाइवर्स है यूकैरिया से, लेकिन ये आर्किया और यूकैरिया जो है थोड़ा सा इसका नज़दीकी रिलेशन है, तो ये थोड़ा सा हम लोग बोल सकते हैं ये क्लोज रिलेटेड है और ये डिस्टेंस रिलेटेड है, मतलब बैक्टीरिया डिस्टेंसली रिलेटेड है यूकैरिया से, ये इन्फॉर्मेशन मिला है। तो लास्ट में हम लोग चलेंगे और एक स्लाइड में। ये स्लाइड जो है इसमें मैंने दिया है कि रेफरेंसेस मैंने क्या क्या यूज़ किया है, जैसे कि गूगल से मैंने कुछ फोटोज़ लिया है, विकिपीडिया से मैंने इन्फॉर्मेशन लिया है, प्रेस्कॉट और ब्लॉक बायोलॉजी ये सारा बुक्स से मैंने ये सारा स्लाइड्स को बनाया है। तो आप लोग फर्दर अगर कुछ भी और एक्स्ट्रा अगर आप, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग ये सारा यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर मुझे भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो ये मेरा वीडियो जो है अगर, अगर आप लोगों को अच्छा लगा ऑब्वियसली लाइक शेयर कमेंट्स और सब्सक्रिप्शन करें मेरे चैनल को। Thank you so much.